वीडियो पॉज करो प्यारे बच्चों और इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। एक इलेक्ट्रॉन है, उस इलेक्ट्रॉन के पास मास m है और photon है, और एक इलेक्ट्रॉन है एक photon है, दोनों का energy सेम है, have same energy E, energy दोनों का सेम है। The ratio of the de-Broglie wavelength associated them, मतलब उनसे ऑब्वियसली एक इलेक्ट्रॉन अगर चल रहा है, photon चल रहा है, तो उसमें मोशन की वजह से photon के पास मूविंग मास होता है, तो उसमें क्या है कि वेलोसिटी होती है और उस वेलोसिटी के वजह से उसके पास de-Broglie wavelength होता है। तो सबसे पहले अगर मैं फोटॉन्स का लिखूं तो energy of photon is equal to h nu, h nu is equal to h c upon lambda. तो ये जो इक्वेशन है ये सिर्फ एंड सिर्फ मैं photon के लिए लगा सकता हूँ, इस इक्वेशन को मैं इलेक्ट्रॉन के लिए नहीं लगा सकता हूँ, बिल्कुल गलत। तो लैम्डा ऑफ photon जो आ जाएगा वो आ जाएगा h c upon energy of photon, equation number first. अब आ जाओ de-Broglie wavelength पे, सेकेंड केस में। केस सेकेंड में इलेक्ट्रॉन्स है, तो इलेक्ट्रॉन्स की de-Broglie wavelength जो होती है वो एच अपान एम बी है, ठीक है। तो एच अपान एम बी मतलब मोमेंटम, तो h upon, uh, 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 de-Broglie h upon m b. तो अब एम बी मुझे निकालना पड़ेगा ना इलेक्ट्रॉन के लिए यार। अब ये जो इक्वेशन है सेकेंड वाला, जो de-Broglie वाला, इसको मैं photon के लिए भी लगा सकता हूँ, इलेक्ट्रॉन के लिए भी लगा सकता हूँ। इस इक्वेशन को मैं इलेक्ट्रॉन के लिए नहीं लगा सकता, ठीक है, ये फोटॉन्स के लिए डिफाइन है। और ये तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो उसकी energy सेम है, तो इलेक्ट्रॉन अगर मूव कर रहा है तो उसके पास क्या है यार, हाफ एम बी स्क्वायर, उसके पास काइनेटिक energy है, और काइनेटिक energy को मैं यहाँ ई से डिनोट कर देता हूँ, और ये वाली energy और photon की energy सेम है यार, समझ रहे हो बात। तो यहाँ से मैं मोमेंटम जो है एम बी का whole square upon two m that is equal to energy E. तो यहाँ से एम बी की जो वैल्यू आ जाएगी प्यारे बच्चों वो आ जाएगा two M E under root, वैसे हमें पहले से याद है यार। तो यहाँ से लैम्डा ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, lambda of electron h upon two times mass of electron energy E under root. तो ये जो ये इसका रेशियो और इसका रेशियो पूछ रहा है ये वाला, ठीक है, दोनों की energy तो सेम है। तो यहाँ से, अ, किसका associated lambda of electron, lambda of electron और लैम्डा ऑफ फोटॉन्स, तो lambda of electron h upon two times m E under root, और अगर फोटॉन्स का देखोगे तो लैम्डा ऑफ फोटॉन्स इधर निकाले हो एच सी, और ये यू ऊपर चला गया एच नहीं एच को, और अगर इसको, अ, वन अपान सी इधर लिख दो और इसको, अ, रूट के अंडर ले लोगे तो ये आ जाएगा E upon two times m under root. तो one upon C two times m under मतलब ये है सी ऑप्शन सही है।